हेलो गाइज आज हम एनिलाइज कर रहे हैं भारत के उबरते फास बोलर कमलेश नागर कोटी का बोलिंग एक्शन अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दवाएं एसी इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए तो चले शुरू करते हैं नागर कोटी रनप में अपने दोनों आम्स को बरावर मूव करते हैं जिससे बॉडी बैलेंस पूरी तरह मेंटेन रहता है वे रनप में अपना रेजूली बिल्डप करते हैं और लाश के कुछ स्टेप्स में इनकी स्पीड सबसे तेज होती है नागर कोटी काफी अथलेटिक बोलर हैं आप इस बात का अंदाज़ा उनके रनप से ही लगा सकते हैं नागर कोटी अपना रनप बहुत तेज करते हैं नागर कोटी अपना लोडप अपनी बोड़ी के करीब और अपनी बिल्कुल नजरों के सामने रखते हैं ये एक परफेक्ट टेक्नीक है नागर कोटी एक side on baller है यानि जब इनका back foot land करता है तो वो crease के parallel होता है इनका back foot coffee quick रहता है राउंड को बस थोड़ा सा touch ही करते हैं और front foot पर चले जाते हैं इस time पर इनका non bowling arm भी control में रहता है नागर कोटी की height ज्यादा लंबी नहीं है नागर कोटी सिर्फ 5 foot 8 inch के ही है लेकिन pace का height से कोई लेना देना ही नहीं है जब तक आपका rhythm और action की timing perfect हूँ front foot per contact पर इनकी upper body still sideways है और इनकी एक star position बन रही है जो कि fast balling के लिए काफी important है front foot contact पर जब तोनों arm सीधे खुले हो इससे star position कहते हैं star position से body balance बिलकु सेंटर में रहता है नागर कोटी के arm speed बहुत तेज है he just wipes into the action इस वज़े से कौन सी gain कब आ जाये batsman को इसका अंदाजा ही नहीं रहता तेम्ज arm speed की वाले ballers की length जज़ करना काफी मुश्किल होता है और उनकी bouncer काफी effective हो जाती है कमलेश नागर कोटी के नाम under 19 cricket के सबसे तेज ball डालने का record है जो की लगवग 140 km प्रती घंटा की रफ़तार से डाली गई थी नागर कोटी के पास speed बचपन सही थी जब वे 8 साल के थे तब वे अपने इसे बड़ी उमर की ballers से भी तेज गेंदबाजी करते थे बाद में उन्होंने अपने coach के सांथ मिलकर अपने action alignment पर काम किया नागर कोटी का एक high arm bowling action है यानि कान के पास से gain को release करना इससे इनकी wrist position काफी सीधी रहती है और दोनों तरफ wall swing कराने में भी काफी मदद नहीं है नागर कोटी अपना back foot drag करके wall को release करते हैं नागर कोटी का follow through काफी balanced और energetic रहता है और यह batsman की तरफ सीधा भाग कर अपना follow through complete करते हैं so that's all from the video ऐसी और मज़दार वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को दबाएं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye